ICAI exam June 23 से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में बात करेंगे। CA Foundation स्टूडेंट्स के लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में पूरा डिटेल में बात करेंगे आरटीपी एमटीपी जून 23 एग्जाम से रिलेटेड। फर्स्ट टाइम जो भी स्टूडेंट्स एग्जाम देते हैं उनको डाउट आता रहता है। आरटीपी का मतलब होता है रिवीजन टेस्ट पेपर, जिसको आप घर बैठे सॉल्व कर सकते हो। क्या आरटीपी पेपर सॉल्व करना कंपलसरी होता है? कंपलसरी बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन आप सारे स्टूडेंट्स को सॉल्व जरूर करना चाहिए। सबसे ज़्यादा CA स्टूडेंट्स के मन में डाउट आता है, जो भी फाउंडेशन का स्टूडेंट है, कि एमटीपी कब तक आएगा CA Foundation June 23 का। और स्टूडेंट्स के मन में डाउट आता है क्या एमटीपी एग्जाम देना कंपलसरी है? कंपलसरी बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन आप सारे स्टूडेंट्स को अगर एग्जाम में अच्छे मार्क्स से पास करना है तो आपको एमटीपी जरूर सॉल्व करना चाहिए। ICAI दो एमटीपी रिलीज करते हैं, एक आरटीपी रिलीज करते हैं। एमटीपी एग्जाम में आप चाहो तो ऑनलाइन एग्जाम में अपीयर कर सकते हो। डाउट आ सकता है ऑनलाइन कैसे अपीयर करना। ICAI अपने वेबसाइट पे एमटीपी अपडेट करेंगे, वहां से डाउनलोड करके खुद से उसको सॉल्व करना और खुद से ही अपना परफॉर्मेंस चेक करना होता है, कहीं पे आंसर को सबमिट नहीं करना होता है। लेकिन अगर आप ऑफलाइन एमटीपी में अपीयर करते हो, ऑफलाइन एग्जाम में, इसके रिलेटेड आपको नियर ब्रांच में बात करना होगा। और अगर आप ऑफलाइन में अपीयर करोगे तो इसका रिजल्ट भी डिक्लेयर होता है। इस रिजल्ट के आपके एग्जाम पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। बट अगर आप एमटीपी में अपीयर करोगे तो जिससे आपको एग्जाम में बहुत सारा बेनिफिट मिलेगा, उससे बहुत सारा सिमिलर टाइप का क्वेश्चन देखने को मिलता है एग्जाम में। ऑफिशियल अनाउंसमेंट देखने के लिए आपको ICAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलना पड़ेगा। और हाँ, इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। जैसे ही आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे उसके बाद स्टूडेंट्स वाला सेक्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही स्टूडेंट्स वाला सेक्शन पे क्लिक करोगे उसके बाद बीओएस नॉलेज पोर्टल पे क्लिक करना है। उससे पहले छोटा सा अपडेट कर देते हैं, CA Foundation June 23 का एग्जाम करेंट कोर्स में ही हो रहा है। आप लोगों के सिलेबस में कोई भी ज़्यादा अपडेट नहीं किया। जो सिलेबस था दिसंबर 22 एग्जाम का, सेम सिलेबस रहेगा आपको जून 23 एग्जाम का। बट सिलेबस गाइडलाइन के जो अनाउंसमेंट है वहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि लॉ 23 के रिलेटेड आपको आरटीपी को देखना पड़ेगा मई 23 यानी कि जून 23 का। अब आप लोगों के मन में डाउट आ सकता है आरटीपी एमटीपी में क्या डिफरेंस होता है, इसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। और एमटीपी कब रिलीज होगा, आरटीपी कब रिलीज होगा, इसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले आपको ICAI के बीओएस नॉलेज पोर्टल के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना होगा। यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आओगे तो रिवीजन टेस्ट पेपर शो करेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता होगा कि रिवीजन टेस्ट पेपर कल के डेट में रिलीज कर दिया गया है CA Foundation June 23 exam से रिलेटेड। यहाँ पे फाउंडेशन का जो ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। पेपर वन एंड पेपर टू का आरटीपी आप लोग डाउनलोड कर लोगे। डाउट आ सकता है कि पेपर थ्री एंड पेपर फोर का आरटीपी रिलीज होता है क्या? बिल्कुल भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ पेपर वन एंड पेपर टू का ही आरटीपी रिलीज होता है। तो आप लोग पेपर वन एंड पेपर टू का आरटीपी को डाउनलोड करके उसको प्रैक्टिस करोगे खुद से। अब डाउट आ सकता है आरटीपी में क्या होता है। आरटीपी में जो भी सिलेबस में थोड़ा बहुत अमेंड होता है वो वहां पे लिखा होता है। और इसके अलावा हर चैप्टर से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, हर चैप्टर से आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाता है पेपर वन एंड पेपर टू के लिए। आपको मई 23 एग्जाम पे क्लिक करके मई 23 का डाउनलोड करके आपको प्रैक्टिस करना है खुद से।
ऐसा कोई भी चैप्टर नहीं जिससे आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। जनरल एंट्री से भी क्वेश्चन रहेगा, कैश बुक से का भी क्वेश्चन रहेगा, मतलब हर चैप्टर का आपको अकाउंट्स में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसी तरीके से लॉ में भी हर चैप्टर से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दें, अभी तक एमटीपी रिलीज नहीं किया गया है, नहीं सीरीज वन का नहीं सीरीज टू का। एमटीपी चारों पेपर का रिलीज होता है। एमटीपी में आपका एग्जाम पैटर्न आपको पता चलेगा, जिस हिसाब से ICAI question paper pattern set करते हैं उसी हिसाब से आपको एमटीपी में देखने को मिलेगा, जिससे आपको पेपर पैटर्न का आइडिया लग जाएगा। जो भी CA Foundation June 23 का स्टूडेंट्स आरटीपी और एमटीपी को सॉल्व करते हैं, वहां से अच्छा खासा क्वेश्चन, सिमिलर टाइप का क्वेश्चन देखने को मिल जाता है एग्जाम में। तो प्लीज आप लोग आरटीपी और दो एमटीपी रिलीज होगा जून 23 का, उसको आपको देख के ही जाना है। मेरा मतलब है प्रैक्टिस करके। बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं क्या आरटीपी और एमटीपी कंपलसरी होता है करना? कंपलसरी तो नहीं होता है, बट अगर आप CA Foundation June 23 के एग्जाम में पास करना चाहते हो तो उसको अच्छे से प्रैक्टिस करके ही आपको एग्जाम में अपीयर करना चाहिए। आरटीपी रिलीज हो गया लेकिन एमटीपी अभी तक रिलीज नहीं हुआ, नहीं सीरीज वन नहीं सीरीज टू। जल्द ही एमटीपी को रिलीज कर दिया जाएगा। जैसे ही एमटीपी को रिलीज कर दिया जाएगा मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। आप लोगों के मन में कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। अगर कोई स्टूडेंट्स मुझे पहचान गए हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स ओपन है, वहाँ पे मेरा नाम लिख सकते हो। और लास्ट में एक बार फिर से छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज़ इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। इस चैनल पे एग्जाम रिलेटेड बहुत सारा वीडियो देखने को मिलेगा जिससे आपको बेनिफिट होगा। गुड न्यूज है, जो लोग भी Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो CA इंटरमीडिएट का या CA फाइनल का, अभी फ्लैट 25% का डिस्काउंट चल रहा है। ये ऑफर रहेगा 31 मार्च 2023 तक। तो अगर आप लोग CA इंटरमीडिएट का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो या CA Foundation का, तो आप लोग जल्द से जल्द सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। सब्सक्रिप्शन लेते समय प्लीज कोड जरूर यूज करें, charter studies ten coupon code. Charter studies ten coupon code use करोगे तो आप लोगों को एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा। तो कोड जरूर यूज करना, charter studies ten coupon code. Unacademy पे आपको पढ़ने का मौका मिलेगा इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ। Unacademy का सब्सक्रिप्शन ले लोगे तो यहाँ पे unlimited views, live plus recorded lecture मिलता है। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर से Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप इजीली ले सकते हो। अभी ऑफर भी चल रहा है तो आप लोग charter studies ten coupon code use करके सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। तो ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना।